नमस्कार बच्चों, स्वागत करता हूँ आप सबको। तो यहाँ पे हम बात करेंगे image formation by concave mirror for different position of the object. जो ऑब्जेक्ट को हम अलग अलग पोजीशन पे रखेंगे तो इमेज कहाँ पे फॉर्मेशन होता है और उसका नेचर क्या होगा, उसका साइज क्या होगा, ये सारा चीज़ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो जैसे कि हमको सिक्स पोजीशन को हमको याद रखना है। यहाँ पे जैसे आप चार्ट देख रहे हैं, सबसे पहले इमेज फॉर्मेशन को स्टडी करने से पहले आपको क्या करना है, ये चार्ट देखना पड़ेगा। जैसे कि आप पहले स्टार्टिंग में कहाँ पर रखे हुए एट इन्फिनिटी, जब ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखोगे तो इमेज कहाँ फॉर्म होगा, इस टाइप से इस चार्ट को आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले अगर आप इमेज फॉर्मेशन में थोड़ा अच्छा करना चाहते हैं, इमेज फॉर्मेशन आप मिस्टेक ना करना नहीं करना चाहते हैं, तो आपको ये वाला चार्ट जो है, जो टेबल 10.1 जो आपका टेक्स्ट बुक का है, उसको ध्यान से देना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे सिक्स पोजीशन है, टोटल कितना पोजीशन है, टोटल छः पोजीशन है। ये एक नंबर वाला पोजीशन है, ठीक है, फिर दो नंबर वाला पोजीशन, इस प्रकार से आपका कितना पोजीशन है यहाँ पे सिक्स पोजीशन है। ठीक है, छः टू पोजीशन पर आपको याद रखना पड़ेगा, ये लास्ट वाला छः वाला पोजीशन है। सो ये सारा याद करेंगे तो आपको क्या होगा, इमेज फॉर्मेशन बहुत आसान हो जाएगा। तो एक एक करके मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा इमेज फॉर्मेशन इसको कैसे करेंगे। ठीक है, तो पहला वाला पोजीशन पे जाते हैं। पहला वाला पोजीशन एट इन्फिनिटी जैसे बोला है, इस चार्ट को मैंने याद करने के लिए बोला। तो पहला वाला पोजीशन में हम कैसे ड्रॉ करेंगे, देखिए ये वाला पहला वाला पोजीशन है। So position of the object, object कहाँ पे रखना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले एक आप concave mirror बना लीजिए। थोड़ा सा इस प्रकार से मैं मिरर बनाने की कोशिश करता हूँ। देखिए थोड़ा सा डायग्राम अच्छा नहीं भी होगा, सो आप देखिए, लेकिन कैसे ड्रॉ करते हैं मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हमने concave mirror इस प्रकार से आपको ये बैक साइड में, ये बैक साइड है, जैसे हम पीछे में करते हैं ना, ये बैक साइड होगा इसका। ठीक है, बस आपको समझाने के लिए मैं कर रहा हूँ, बट ड्राइंग थोड़ा ख़राब भी हो सकता है। तो उसके सबसे पहले आपको क्या करना है, जो इमेजिनरी लाइन जो है, है ना, उसको ड्रॉ करना है। ओके, प्रिंसिपल एक्सिस को ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। प्रिंसिपल एक्सिस को अगर हम ड्रॉ कर देते हैं, या फिर आपको क्या करना है, प्रिंसिपल एक्सिस को ड्रॉ करने से आपको बीच बीच में जैसे पॉइंट यहाँ पे है, इस पॉइंट को आप ले लीजिए, फिर उसके उसके वहाँ तक आप एक पॉइंट लाइन खींच दीजिए, वो है प्रिंसिपल एक्सिस। अब प्रिंसिपल एक्सिस में क्या होगा, दो पॉइंट आपको चाहिए, एक फोकस चाहिए आपको, एक फोकस और एक क्या चाहिए, एक चाहिए सेंटर ऑफ कर्वेचर। ठीक है, सो इस प्रकार से आपने ये हमारे पास फोकस हो गया, ये वाला जो है ये लाइन फोकस लाइन है। ठीक है, और ये ये है C centre of curvature. Okay, ध्यान रखिए, आपको देखिए इमेज फॉर्मेशन जब भी बनाते हैं तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जो रे है, जो लाइट है, हमेशा लेफ्ट साइड से राइट साइड की तरफ आपको ड्रॉ करना है। कहाँ से, आपको दिमाग में रखिए, लेफ्ट से राइट की तरफ आपको ड्रॉ करना है। सनलाइट या फिर जो लाइट का डायरेक्शन जो होता है हमेशा it from the left to the right side, तो वो चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा। मान लीजिए आपका ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट कहाँ पे बोला है, अब देखिए यहाँ ऑब्जेक्ट बोला है इन्फिनिटी, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट कहाँ बोला गया है, ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी, मतलब इस पोजीशन पे ऑब्जेक्ट है। मान लो यहाँ पे आपका एक तो ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे, तो मिरर हमारे पास बहुत दूर में आपको दिख रहा है, मिरर यहाँ पे है, है कि नहीं, मिरर यहाँ पे है। सो यहाँ से इस प्रकार से लाइट जाएगा, है ना, लाइट का रे जाएगा। सो इसका लाइट का रे कैसे जाएगा, आप देखिए यहाँ पे इसका लाइट का रे ड्रॉ करेंगे तो सीधा सीधी एक स्ट्रेट लाइन इस तरह से हम ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे टकराएगा, ठीक है, मिरर में जाकर टकराएगा, ये इस तरह से जा रहा था। ओके, अब रूल है, लाइट का कुछ रूल्स होता है, जैसे जो लाइन, जो लाइन जो है, ये जो लाइन जो है, ये लाइन क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होके जा रहा है। ये लाइन जो है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो रहा है, तो यहाँ पे टकराने के बाद क्या होगा, ये फोकस से पार होके आएगा। कहाँ से पार होके आएगा, फोकस से पार होके आएगा। इस तरह से इसको हम ड्रॉ करते हैं ना, यहाँ से आपको क्या हो जाएगा, इस फोकस से पार होके आएगा, यहाँ पे जो टकराने के बाद रिटर्न, सो ये रिटर्न आ गया, फोकस से पार होगा। उसी प्रकार से और एक लाइन आप नीचे से ड्रॉ करिए, नीचे से मतलब ये जो ऑब्जेक्ट जो आपको दिख रहा है, जो ये आपका जो ऑब्जेक्ट है, ये नीचे की तरफ से एक तो रे चला जाएगा। ओके, सो इमेज फॉर्मेशन के लिए मिनिमम हमको दो रे की जरूरत है। इस प्रकार से आपका यहाँ पे जाकर टकराया, और ये लाइन भी क्या था, ये लाइन भी जो है, ये जो अभी हमने ड्रॉ किया, ये भी क्या है, प्रिंसिपल जो एक्सिस जो है उसके समान पैरेलल था, उसके समान पैरेलल था। यहाँ टकराने के बाद क्या होगा, यहाँ पे टकराया तो ये भी क्या होगा, इसके साथ में इस प्रकार से ये फोकस से पार होकर जाएगा। और देखिए दो दोनों वापस जो आया था रे था, एक रे इधर से आया था, एक रे इधर से आया, और दोनों कहाँ पे कट किया है, दोनों रे ने कहाँ पे कट किया, एक रे इधर से आया, एक रे इधर से आया, और दोनों टकराया इस पोजीशन पे, एफ पे, ठीक है। सो आपको ध्यान रखना है जहाँ पे जो है आफ्टर रिफ्लेक्शन, मतलब मिरर में टकराने के बाद जहाँ पे रे एक दूसरे को कट करेंगे वहाँ पे इमेज फॉर्म करेगा। सो आपको देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एट फोकस, तो आपका इमेज जो है कहाँ पे फॉर्म कर रहा है, फोकस पे कर रहा है। ये जो डॉट हमने ड्रॉ किया है, ओके, ये जो डॉट है, है ना, ये डॉट जो है आपका क्या है, वो डॉट जो है इमेज है, ये डॉट जो है इमेज है। ओके, हाईली डिमिनिश यानी कि बहुत छोटा इमेज फॉर्म किया है, और इस इमेज का नेचर क्या है, रियल एंड इन्वर्टेड है, ठीक है। रियल एंड इन्वर्टेड का मतलब क्या होता है, जो उल्टा इमेज है। ओके, इस प्रकार से इमेज फॉर्म किया है, लेकिन बहुत छोटा है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो पहला पोजीशन का हमने इमेज को ड्रॉ किया, इस प्रकार से इसको इमेज होता है। अब दूसरा पोजीशन को देखेंगे, दूसरा पोजीशन यहाँ पे आकर देखिए, देखिए अब दूसरा पोजीशन क्या है, दूसरा पोजीशन में आप सबसे पहले आपको क्या करना है, एक तो मिरर ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। मान लीजिए हमने एक मिरर इस प्रकार से ड्रॉ किया। अब इसका बैक साइड मैंने बताया, इस तरह से आप बैक साइड को ड्रॉ करते हो, ये बैक साइड है इसका, ठीक है, बैक साइड आपको ड्रॉ करना है। उसके बाद इसका जो एक तो पॉइंट ले लिया, मतलब बीच का जो है, उसके बाद अपने प्रिंसिपल एक्सिस को ड्रॉ किया, प्रिंसिपल एक्सिस आपको ड्रॉ करना है। और प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ करने के बाद इसमें दो पॉइंट आपको मिलेंगे, एक होगा फोकस, एक होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। ये हो गया फोकस, ठीक है, ये हो गया फोकस एफ, और ये क्या हो गया, सी हो गया, सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब देखिए अगर आपको चार्ट याद है, आपको यहाँ पे जो चार्ट है, ये जो चार्ट अगर याद होगा, आपको ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है, बियॉन्ड सी रखना है। बियॉन्ड सी रखना है का मतलब क्या होता है, सो आपको मान लीजिए ये लाइन जो है और लंबा है, थोड़ा सा लंबा आपको कर देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूज ना करे। ये लाइन जो है, एक मिनट थोड़ा सा मिटा के, ओके, ये लाइन जो है आपका थोड़ा सा ऐसा लंबा है। ओके, तो इस बार ऑब्जेक्ट को कहाँ रखने के लिए बोला है, ऑब्जेक्ट को रखने बोला है बियॉन्ड सी, यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस में रहेगा लेकिन सी के पीछे में। कहाँ पे रहेगा, सी के पीछे में, बियॉन्ड सी, ये जो सी है सी के पीछे में। ओके, अब क्या करना है, यहाँ से एक रे आपको इस तरह से खींच देना है, रे खींचेगा, मिरर पे टकराएगा, मिरर पे टकराने के बाद क्या होगा, आपको देखिए ध्यान देखिए, बिटवीन सी एंड एफ में आपको कहाँ पे इमेज फॉर्म होगा बोला, ये देखिए बिटवीन सी एंड एफ के बीच में यहाँ, यहाँ पे इमेज फॉर्म होगा। सो देखिए थोड़ा सा हम ट्रिक भी यूज़ करेंगे, ट्रिक यूज़ करेंगे का मतलब क्या होगा, इसको हम यहाँ पे इमेज इस प्रकार से एक तो ड्रॉ भी कर लेते हैं ताकि हमारा थोड़ा आसान हो जाए, ठीक है। सो अब यहाँ टकराने के बाद क्या होगा, ये टकराया इस प्रकार से यहाँ से पार होके आता है। मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे रहा हूँ कि आप कैसे इमेज ड्रॉ कर सकते हो। इस तरह से रे एक तो आया था, वहाँ पे टकराने के बाद इस प्रकार से फोकस से पार होके आ गया। ओके, अब, अब दूसरा रे अगर हम यहाँ से ड्रॉ करते हैं, मान लो दूसरा रे को ड्रॉ करने के लिए मैं दूसरा कलर यूज़ करूँगा, दूसरा रे, तो यहाँ से इस प्रकार से अगर दूसरा रे वो आ जाता है, यहाँ टकराया, टकराने के बाद क्या हुआ, जब वापस आएगा तो यहाँ से पार होके आएगा, ठीक है। यहाँ टकराने के बाद थोड़ा सा डायग्राम में ओके इस प्रकार से सीधा सीधी जाके वापस आया। सो ये रे इधर से आया था, ये इधर टकरा दिया, ओके, दो अलग अलग कलर से। ओके, दोनों ने कहाँ टकराया, यहाँ पे टकराया, दिख रहा है आपको पॉइंट। तो इसी पॉइंट में एक इमेज फॉर्मेशन होगा, इसी पॉइंट में क्या फॉर्म होगा, एक इमेज फॉर्म होगा, जिस इमेज को हम यहाँ पे ये जो, ये जो आपको इमेज है, ठीक है, ये जो आपका इमेज फॉर्मेशन हो रहा है। ओके, अब ये इमेज क्या है, जो ऑब्जेक्ट था, ये जो आपका ऑब्जेक्ट था, ये जो आपका ऑब्जेक्ट था, दिख रहा है आपको ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट से जो इमेज का जो साइज है थोड़ा छोटा है, ठीक है। सो इसलिए क्या बोला, डिमिनिश का मतलब छोटा साइज हो गया। ओके, अब दूसरा क्या है, नेचर क्या बोला, real and inverted. Real and inverted मतलब होता है इस प्रकार से फॉर्मेशन करेगा, उल्टा इन्वर्टेड इमेज फॉर्म कर रहा है। इन्वर्टेड हमेशा रियल होता है। ओके, इन्वर्टेड इमेज जो होता है हमेशा रियल होता है, और जो वर्चुअल इमेज होता है हमेशा इरेक्ट होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये दूसरा वाला पोजीशन का भी याद हो जाता है, ठीक है। ये आपको डायग्राम ड्रॉ करना है। ओके, सो पोजीशन अगर आपको याद रहेगा तो आप आराम से डायग्राम बना सकते हैं। तो तीन नंबर में जाएंगे, तीन नंबर में एट सी, तो थोड़ा जल्दी जल्दी करता हूँ, है ना, थोड़ा जल्दी जल्दी करता हूँ, आपको भी लगेगा लंबा हो गया। सो थोड़ा जल्दी करने का कारण ये है, ठीक है। इसको हम कैसे ड्रॉ करेंगे, पीछे से आप इस तरह से कर दीजिएगा, ठीक है। फटाफट थोड़ा सा करता हूँ, यहाँ पे मैंने प्रिंसिपल एक्सिस बना दिया, प्रिंसिपल एक्सिस बना दिया। ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है, सी पे रखना है, ये एफ है, ये सी है, ठीक है, और दोनों का गैपिंग बराबर होना चाहिए, ये एफ है और ये क्या है, ये है सी। ओके, सो आपने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है, ऑब्जेक्ट को रखना है एट सी। तो इस बार हम ऑब्जेक्ट को कहाँ रखेंगे, सी में रखेंगे। ये देखिए आपका सी में हमने ऑब्जेक्ट को रखा। सो इमेज भी कहाँ फॉर्म करेगा, सी में फॉर्म करेगा। तो मैं पहले देखिए ड्रॉ ही कर देता हूँ ताकि, ताकि आपको ड्रॉ करने में थोड़ा ईजी हो जाए, ठीक है। सो इस प्रकार से आपको यहाँ से रे चला गया। ओके, ये सीधा जाने के बाद आप आफ्टर रिफ्लेक्शन कहाँ से आएगा, प्रिंसिपल फोकस से पार होके आएगा, ये नियम है। ओके, कोई भी रे पैरेलल जाता है, प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल जाता है, टकराने के बाद कहाँ आ जाएगा, टकराने के बाद आ जाएगा आपका एफ से। ओके, अब दूसरा रे अगर मैं यहाँ से पार करता हूँ, कहाँ से पार कर रहा हूँ, फोकस से पार रहा हूँ, रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल आ जाएगा और यहाँ पे एक दूसरे को यहाँ पे इस लाइन पे कट कर रहा है। सो ये थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ, इस तरह से रे आया था, टकराने के बाद वापस आ गया, फिर ये इस तरह से गया था, टकराने के बाद इधर आ गया, और दोनों ने दोनों ने कौन सा रे जगह में कट किया, यहाँ पे कट किया, तो इसी जगह में इमेज फॉर्मेशन हो रहा है। ये जो इमेज है इसी जगह में फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। सो आपको फिर से एक बता दूं, यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट रखा गया था, तो इस तरह से एक रे चला गया, रे क्या हो गया, टकराने के बाद फोकस से पार होके आया। उसी प्रकार से एक रे जो था फोकस से पार होके गया था, टकराने के बाद पैरेलल होके आ गया, और दोनों जो वापस आया हुआ रे, ये वाला रे और ये वाला रे दोनों कहाँ पे टकराए, यहाँ पे टकराया, तो उस जगह में इमेज फॉर्मेशन होता है। तो इमेज इस बार इमेज इस बार भी इमेज किस प्रकार का होगा, इस प्रकार का होगा। Okay, so real and inverted, लेकिन क्या है, सेम साइज, जो ऑब्जेक्ट का जो साइज था, ये ऑब्जेक्ट का जो साइज था, इमेज का भी साइज सेम होगा। तो इस प्रकार से इसको ड्रॉ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पोजीशन में हम ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट पोजीशन को हम कैसे ड्रॉ करेंगे, नेक्स्ट पोजीशन को ड्रॉ करने के लिए फटाफट आप इसको देख लीजिएगा। इसको हम इस बार ड्रॉ कर देते हैं। ओके, ये हो गया। अब आपने क्या किया, प्रिंसिपल एक्स प्रिंसिपल एक्सिस को ड्रॉ किया। ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे आपका एफ हो गया, यहाँ पे आपका सी हो गया, ठीक है। एफ और सी हमने ये ले लिया एफ, ओके, ये ले लिया सी। ओके, आपको क्या बोला है, बिटवीन सी एंड एफ। अब ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है, ऑब्जेक्ट को इस बार यहाँ पे रखना है, वो ध्यान दीजिए, ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखना है, इस जगह में आपको ऑब्जेक्ट को रखना पड़ेगा। सो ऑब्जेक्ट को इस जगह में रखा है तो आप यहाँ से एक तो रे चला जाएगा, रे इस प्रकार से गया, ठीक है नहीं, ये रे इधर जाएगा तो आपको वहाँ पे रे जाएंगे तो कैसे आएगा, ये आपका रिफ्लेक्शन कहाँ से आएगा। अब पहले तो देख लीजिए कि पोजीशन कहाँ होगा, बियॉन्ड सी, सी से बैक साइड में इसका इमेज फॉर्मेशन होगा, तो यहाँ से एक तो इस तरह से रे पार होके वापस आएगा, ठीक है, वहाँ से रे पार होके आएगा। ये गया था इस प्रकार से, फिर वापस आ गया, इस रास्ता से वापस होके आ गया। ओके, सो अब, अब इसको ध्यान दीजिएगा। अब दूसरा रे अगर हम कहाँ से पार करते हैं, अगर दूसरा रे हम पार करते हैं फोकस से, कहाँ से पार करेंगे, फोकस से पार करते हैं, इस तरह से, इस तरह से मान लो फोकस से पार करते हैं, तो रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ आएगा, ये पैरेलल होके आएगा, पैरेलल होके आएगा तो इस तरह का प्रकार से ये थोड़ा सा यहाँ पे टकराना था, और रुकिए इरेज करके आपको बता देता हूँ। ये रे ओके इस प्रकार से अगर यहाँ से यहाँ टकराया होता तो ये आ जाता, ये एफ से पार होके आया है। तो अब देखिए दोनों आके यहाँ टकराता है, ठीक है, इस पॉइंट पे। तो ये हमेशा बैक साइड में होगा, थोड़ा सा बैक में मेरा इमेज में थोड़ा सा गड़बड़ी आपको लग रहा होगा। ये हमेशा जिस पोजीशन पे आप कर रहे हो, अगर सी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट को आप रखते हो, सी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट को रखते हो, इमेज हमेशा सी के बैक साइड में फॉर्म करेगा। वो भी किस तरह का इमेज, वो भी इन्वर्टेड इमेज फॉर्म करेगा, okay, real and inverted image. तो ये हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट पोजीशन को हम देखेंगे। नेक्स्ट पोजीशन कौन सा होगा? नेक्स्ट पोजीशन को देखने के लिए आपको दूसरा वाला स्लाइड में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर जल्दी से हम ड्रॉ करेंगे, जल्दी से ड्रॉ करेंगे किस प्रकार से, इस प्रकार से हम एक ठो हमने ड्रॉ किया, ओके, यहाँ पे ड्रॉ किया। अब आपको प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर लेना है। प्रिंसिपल एक्सिस आपने ड्रॉ किया, आपके पास सी और एफ होना चाहिए, आपके पास यहाँ पे एफ है, यहाँ पे सी है। अभी मैं नाम भी नहीं कर रहा हूँ, फटाफट कर रहा हूँ। तो ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है वो ध्यान दीजिए। ऑब्जेक्ट को इस बार हमको कहाँ पे रखना है, एफ बोला है एट एफ, कहाँ पे रखेंगे, एफ पे रखेंगे। देखिए ये वाला पोजीशन पे हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे, एफ के पोजीशन पे ऑब्जेक्ट को रखेंगे, यहाँ पे एफ पे रखेंगे। ये एफ है, है कि नहीं, ये एफ है, ये सी है। सो एफ वाला पोजीशन पे रखेंगे तो जैसे ये वाला यहाँ से एक पैरेलल रे ऐसा जाएगा, पैरेलल जाएगा, टकराने के बाद कहाँ आएगा, टकराने के बाद ये आ जाएगा किधर, प्रिंसिपल फोकस से पार होके इस प्रकार से आ जाएगा, है कि नहीं। प्रिंसिपल फोकस से ये पैरेलल जाएगा तो प्रिंसिपल फोकस से ये रूल है, आपको रूल चार्ट रूल याद करना अगर नहीं है तो कमेंट करके बताइएगा, मैं उसको भी बता दूंगा, ठीक है। सो अब दूसरा रे जो है, पहला रे तो हमारा हो गया, अब दूसरा रे क्या होगा, दूसरा रे इस प्रकार से जाएगा, ओके। थोड़ा सा मैं, अ, कलर को चेंज कर लेता हूँ। दूसरा रे ये अगर इस तरह से जाता है, यहाँ टकराता है, तो ये क्या होगा, ये बैक साइड की तरफ, बैक साइड किया जो भी इस तरह से जाएगा तो इसको अगर प्रिंसिपल इस तरह से पार होके आएगा, कहाँ से आएगा, सी से पार होके आएगा। यानी कि जो सी से पार होके जाता है तो सी से पार होके ही आता है, है ना। सी से जो पार होके जाता है तो सी से पार होके ही आता है। सो इस, इस प्रकार से आपका इस प्रकार का दो रे होगा। अब ये दोनों आपको जो रिटर्न जो है इस तरह से गया भी था, जिस तरह से गया था उसी प्रकार से आएगा। यानी कि जो भी रे जो है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर से पार होके जाता है, मान लीजिए सी से पार होके कोई रे जाता है तो उसी रास्ता से वापस आता है, वो नियम है, ठीक है। जिस रास्ते से जाता है उसी रास्ते से वापस आता है। तो इसलिए ये जो रे था सी से पार होके जा रहा था, जैसे वापस गया रिटर्न भी वैसे आ गया, ओके, रिटर्न आ जाता है। उसी प्रकार से रिटर्न आने के कारण क्या हो गया, ये दोनों पैरेलल हो जाते हैं। ये दोनों आपका ये जो रेड कलर और ये, ये ब्लैक कलर दोनों है पैरेलल हो गए। अब क्या होगा, ये जो इमेज जो है इसका जो इमेज होगा ये इन्फिनिटी में फॉर्म करेगा। इन्फिनिटी मतलब कहाँ फॉर्म करेगा पता नहीं, बहुत दूर में जाके ये फॉर्म करेगा। और ये क्या होगा, हाईली इनलार्ज होगा, मतलब बहुत बड़ा इमेज फॉर्म करेगा बैक साइड में जाके। तो डायग्राम आप बुक में देख लीजिए कैसे ये हो रहा है, मैं बता दिया आपको। रियल एंड इन्वर्टेड फॉर्म करेगा, यहाँ पे भी रियल एंड इन्वर्टेड। और लास्ट वाला पॉइंट को आपको बता देता हूँ। लास्ट वाला पॉइंट क्या है, लास्ट वाला point between P and F. Okay, diagram बना लेते हैं पहले।
डायग्राम आप बना लीजिए, पी एन एफ में कैसे फॉर्म करेगा उसको देखते हैं। हमने प्रिंसिपल एक्सिस को ड्रॉ कर लिया। प्रिंसिपल एक्सिस को ड्रॉ करने के बाद क्या होगा, ओके, ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है वो ध्यान दीजिए। यहाँ पे हमने एफ किया, यहाँ पे सी किया। ओके, ऑब्जेक्ट को अभी रखना है आपको पी, इसको बोलते हैं पोल, यानी कि ये वाला जो है ये पी है, इस पॉइंट का नाम क्या है, पी, पोल, ठीक है। अब ये है एफ और ये है सी। ओके, इस बार हम कहाँ रख रहे हैं ऑब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं यहाँ पे। पता चला कहाँ पे ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं, तो ध्यान देना है ऑब्जेक्ट हम कहाँ रखेंगे। तो हमेशा ये सब चीज़ फिक्स है, आपको याद कर देना है। ओके, अगर हम एफ और पी के बीच में रखते हैं तो कैसे इमेज फॉर्म करेगा। अब रे कैसे जाएगा, ओके, एक तो रे तो हम यहाँ से डायरेक्टली ले जा सकते हैं, एक तो रे हम यहाँ से ले जाएंगे इस तरह से, पैरेलल रे यहाँ से चला गया। पैरेलल जाने से क्या होता है, पैरेलल जाने से एफ से पार होके आता है। पैरेलल जाएगा तो कहाँ से पार होके आएगा, एफ से। आपको वो चीज़ ध्यान रखना है, नियम जो है, नियम आपको ध्यान रखना पड़ेगा। पैरेलल जाएगा तो एफ से पार होके आएगा, ठीक है ना, एफ से पार होके इस प्रकार से आएगा, वापस आएगा। पैरेलल गया था, ओके, एफ से पार होके आ गया। अब दूसरा रे जो था, हमने क्या बताया था, दूसरा रे अगर सी से पार होके जाता है, दूसरा रे अगर हम देखिए यहाँ से इसको हम इस तरह से कर देते हैं तो ये बैक साइड आते आते ये कहाँ से पार होके आएगा, सी से पार होके आएगा। आप पेंसिल स्केल यूज करेंगे ना तो आपका लाइन जो है बहुत स्ट्रेट हो जाएगा। पेंसिल स्केल यूज करने से आपका लाइन जो है स्ट्रेट हो जाएगा, ठीक है, वो ध्यान दीजिए। इस तरह से होता है तो ये बैक साइड से आएगा। अब, अब इसमें क्या हो गया, इसको दोनों को अगर आप एक्सटेंड करते हो, इसको इस तरह से एक्सटेंड कर देते हो, आगे की तरफ बढ़ा देते हो, ठीक है, इसको आगे की तरफ बढ़ा देते हो, इसको आगे की तरफ बढ़ा देते हो, तो ये दोनों इधर जाके टकराएगा इस साइड में, इधर बैक साइड में नहीं टकराएगा। बैक साइड में क्या हो जाएगा, ये एक्सटेंड होके चला जाएगा। बैक साइड में तो ये दोनों अलग-अलग अलग-अलग इस तरह से होके कभी नहीं टकराएंगे। जहाँ पे टकराएंगे वहीं में इमेज फॉर्म होता है, लेकिन ये कभी नहीं टकराएगा। किस साइड में टकराएगा, इस ये जो बैक साइड में जाके टकराएगा, तो इमेज फॉर्म होगा इसका बैक साइड में, इस प्रकार का एक इमेज फॉर्म होगा। ओके, क्या इमेज फॉर्म होगा, बैक साइड में जाके इमेज फॉर्म होगा। अब मेरा डायग्राम थोड़ा सा अच्छा नहीं हो रहा है, आप देख लीजिएगा, स्केल से आप खींचिएगा तो हो जाएगा, ठीक। सो रूल को आपको समझना पड़ेगा। बैक साइड में होगा, उसका नेचर क्या होगा, इसका नेचर होगा वर्चुअल एंड इरेक्ट। देखिए जब खड़ा होता है ना, जो कोई भी इमेज इस तरह से खड़ा रहता है तो इस ये तो इरेक्ट हो गया, इसको इरेक्ट बोलते हैं। और इरेक्ट हमेशा, आ, क्या होता है, वर्चुअल होता है ना। इरेक्ट इमेज जो होता है हमेशा वर्चुअल होता है। जो इन्वर्टेड इमेज हमेशा क्या होता है, रियल होता है, वो ध्यान रखिए। इन्वर्टेड के साथ में हमेशा रियल वर्ड आएगा और वर्चुअल के साथ में हमेशा इरेक्ट वर्ड आएगा। तो इस प्रकार से इमेज फॉर्मेशन होता है। सो बच्चों आशा करता हूँ ये वाला चीज़ आपको समझ में आया कि कैसे रेज आते हैं किस तरह से। तो हमको थोड़ा सा यहाँ दिक्कत हुआ रे ड्रॉ करते समय, ठीक है, फिर भी आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। Thank you for watching, God bless you.